Story Day question में जो theoretical question हमारे बच्चे हुए थे 4.4 के हम वो करने वाले हैं तो पहला fourth question है इसका the sum of the reciprocals of Rehmans is the sum of the reciprocals of Rehmans is it's three year ago and five year from now is one upon three find it's present is तो इस तरह question सबसे पहले आप जब solve करेंगे तो आप सीधह हमाल नहींगे let the प्रिजेंट एज ऑफ रहमान कि प्रिजेंट इज ओप रहमान कितना हो जाएगा आपका एक्स यह अब बिल्कुल सिंपल कुछ भी नहीं करना हम करेंगा के अकौर्डिंग टूश्चिंग कोश्चिंग में क्या है कि रैसी प्रोकल रैसी प्रोकल मिश्चिस का उल्टा रह सी मेरी एस सब्सक्राइब कि मैं 20 साल का हूं तो 3 साल पहले मेरी एस कितनी हो जाएगी 20-3 तो अभी मेरी एस कितनी एक से तो 3 साल पहले हो जाएगी आपको x की value find कर रहे है तो simple आप क्या करेंगे multiply और cross multiply तो यह हो जाएगा x minus 3 और x plus 5 इदर जाएगा तो x plus 5 plus x minus 3 equals to 1 upon 3 तो अब हम क्या करेंगे अब हम इसको solve करेंगे तो x और x कितना हो जाएगा 2x 5 में से 3 जाएगा कितना बचेगा आपको plus का 2 और यह हो जाएगा x square plus 5x minus 3x minus 15 equals to 1 upon 3 cross multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा ही 3 2 जाए 6x plus 6 यह 2 का 3 का इसमे multiply किया 1 का इसमें करेंगे तो वो ही का वो ही बचेगा x square 5 में से 3 जाएगा 2x और minus 15 आप चूकी देखेगा यहाँ पर x square इस तरफ है तो आप इसको इसी तरफ रहने दीजिए इनको तर ट्रांसफर करेंगे तो x square plus 2x minus 15 ऐसे ही रहेगा उदर जाएगा तो minus का 6x minus 6 equals to 0 तो x square 2x और यह 6 तो कितना वचेगा minus का 4 15 और 6 minus 21 equals to 0 अब आपका वो इसको आप चाहो तो आप solve middle time इस पर ने जो factorization से कर लीजिए आप चाहें तो इसको solve completing square से कर लीजिए चाहें आप formula method से कर लीजिए तो मैं भी यहाँ पर factorization से कर रहा हूं तो multiply करने में 21 और एडिया से करने में 4 तो 7, 4 जा 7, 3 जा 21 तो x square minus 7x प्लस 3x minus 21 equals to 0 पहले दो और आखरी दो से common लेंगे तो x common लेंगे तो यहाँ पर x minus 7 यहाँ से 3 common लेंगे तो x minus 7 equals to 0 तो वही x minus 7 equals to 0 और x plus 3 equals to 0 तो x cost हो जाएगा आपका 7 और x cost हो जाएगा minus 3 तो आप obviously जानते हैं कि किसी की भी age जो होती है minus में नहीं हो सकती इसलिए रह्मान की इस कितनी हो गई आपकी 7 year हो गई आया आपको समझ में तो बिलकुल simple मान के हमें solve करना होता है चाहना तो आप screenshot ले लीजी हाँ तो आप next question पहाते हैं next question फिप्ते question है इन अ क्लास टेस the sum of sephali's marks in maths and English उसके मैस और English में दोनों का जो सम है वो 30 है she had she got two marks more in maths and three marks less in English बना मैस में दो ज्यादा और तीन में इंग्लिश में इंग्लिश में तीन कम कर दें तो the product of their marks would have been 210 अगर मैस के marks में दो एड़ कर दें और तो इसमें तीन कम कर दें इंग्लिश के marks में तो आपको 210 product हो जाता है उसके नम्मर बताने दोनों सब्जेक्ट में तो हम क्या करेंगे let कर लेंगे let solve करेंगे let's sephali's marks in math math में उसके marks अगर मैंने x मान लिए तो in English में कितने हो जाएंगे अब जरह यहां पर समयने वाली बात है देखेंगे इंग्लिश और मैस दोनों का सम कितना 30 है total कितने आपके 30 marks उसके आएं तो अगर suppose कि एक के x तो दूसरे क्या होंगे obvious 30 minus x होंगे जैसे मैंने कहा कि आपके आप और आपके फ्रेंट के पास total 30 रूपीज है आपके पास 10 रूपी है तो उनके पास कितने होंगे आप वही 30 minus 10 ही करोगे ना वही चीज है अब according to question पर आते हैं कोशन में यह बोला है कि अगर तू मार्क्स उसमें अपने एड़ कर दें ज्यादा मैस में और थ्री मार्क्स कम कर दें किसमें इंग्लिश में तो उन्दोनों का जो product है उन्दोनों का जो product है उन्दोनों का जो product 27x minus x square plus 54 और minus 2x plus 210 उदर लेकर चले जाते हैं क्योंकि minus x square हो रहा है इसलिए तो उस तरफ जाएगा ति प्लस का x square हो जाएगा और यह 27 में से 22 जाएगा तो 25 plus का बचेगा उस तरफ जाएगा माइनस का 25 और यह यहाँ पर plus का 210 लिखा है और minus का 54 हो जाएगा तो x square minus 25x अब 54 minus करो 210 में से तो कितना बचेगा आपका 50 गया तो कितना बचेगा आपका 160 156 कितना बचेगा आपका 156 तो अब बस इसको solve करने 156 है multiply करने में और idea subtract करने 25 आपके तो कौन से नम्मर हो सकते हैं आपके 12 और 13 देखें 13 2 is a 26 के रही है यह तो 13 1 is a 13 2 12 और 13 नम्मर है आपका तो क्या हो जाएगा आपका यह x square minus का 13x minus के 12x plus 156 equals to 0 पहले दो से common लेंगे तो x common आ रहा है तो x minus 13 बचेगा यहां से 12 minus का sign common आएगा और 12 common आएगा तो x minus 13 ही बचेगा दोनों में से x minus 13 बहार आ रहा है और यह x minus 12 equals to 0 तो x minus 13 equals to 0 और x minus 12 equals to 0 तो x cost हो जाएगा आपका 13 और x cost हो जाएगा आपका 12 that means यह है कि आपका दोनों ही value possible है क्योंकि दोनों ही positive में आई है तो अगर suppose करो if if अगर उसके x math में marks 12 है तो अब ऐसी बात है English में 30 minus 12 means 18 marks होंगे और if अगर उसके x उसके math में 13 है तो आपके English में 30 minus 30 means 17 marks हो जाएंगे तो दोनों ही answer right है दोनों ही condition true है दोनों में ही आपका answer आ सकता है ठीक है तो चलिए इसको screenshot ले लिए फिरम नेक्स कोशन पर बढ़ते हैं तो चलिए आते हैं अब नेक्स्ट कोशन पर कोशन नमर 6 पे कोशन नमर 6 है दा होगे डीक्टेंगूलर फिड्ट है सिंग क्या क्या है if the longer side is 30 मिटर मूर दें दा शौटे साइट फाइंड आइट साइड्ट सपिद्ट हैं तो सीदी से बद छोटेंगूलर बना लेते हैं तो यह हमने एक रेक्टेंगुलर बना लिया यह और इसका एक डायागोनल बना लिया अब उसमें क्या बोले कि दा डायागोनल अब दा रेक्टेंगुलर फिड़ी 60 मूर दें दी शौटर साइड अब एक्चुली यह तोड़ा शौटर लोंगर लग नहीं रहा तो इससे बना देता हूं तो बड़ा लगे यह देखिएगा तो इसमातला डिफरेंस वाल में आएगा शौटे साइड है इसको हमने एक्स माल लिया सौटे साइड को हमने क्या माल लिया एक्स तो आपका जो डायगोना लोगा वो 30 ज्याद थो एक्स प्लस 30 आप से कहा कि find the sides तो sides हमें find करनी है तो आप आप फेले solve करने में क्या करेंगे हम? Let करेंग लेट दा सौटे साइड साइड क्या हो जाएगा आपकी X-meter then diagonal क्या हो जाएगा आपका X-plus 60 और longer side क्या हो जाएगा आपकी X-plus 30 meter कि कि तो आप लिखेंगे इसको मैं नाम अगर दे देता हूं A-B-C-D एक rectangle है क्या A-B-C-D तो आप लिखेंगे N triangle ADC by PGT PGT बोले तो Pythagoras theorem तो Pythagoras theorem हम लगाएंगे तो क्या होता Pythagoras theorem hypotenuse का square equals to perpendicular का square plus base का square यह होता है hypotenuse का square equals to perpendicular plus base का square hypotenuse क्या जो 90 के सामने होता है means x plus 60 का square perpendicular general यह आपका जो straight line होती ही वो होती है और base आपका यह हो गया तो यहाँ पर A plus B का whole square लग रहा है क्या होता है A square plus B square plus 2 A B 2 A और B वैसे यहाँ पर भी हो जाएगा A square plus B square plus 2 A और B तो क्या हो जाएगा यह x square plus 3600 plus 120 x equals to x square plus x square x square 2 x square हो गया ठीक है और यह जाएगा 900 plus 60 x तो इनको इदर लेके चले जाते है क्योंकि x square एक है यहाँ पर 2 है तो positive में ही आएगा इसलिए तो 2 x square में से 1 x square कितना बचेगा x square 120 x उस तरब जाएगा तो minus को जाएगा कितना बचेगा minus का 60 x 120 में 60 जाएगा 60 3600 में से 900 जाएगा तो minus का कितना बचेगा आपका 2700 equals to 0 तो this is your quadratic equation अब आपको quadratic equation मिल गई तब solve करना है तो quadratic equation में क्या है कि अब मैं factorization से बताऊंगा multiply करने में 2700 है 8070 करने में 60 है तो आपको 90 और 30 90 में से 30 जाए कितना बचेगा 60 और 9 3 जा 27 तो मैं यहाँ बता रहा हूं तो x square minus का 90 x plus का 30 x minus 2700 equals to 0 पहले 200 और आखरे 200 common ले लिजिए तो x minus 90 plus 30 common लेंगे यहाँ भी x minus 90 equals to 0 तो x minus 90 और x plus 30 equals to 0 तो x minus 90 equals to 0 और x plus 30 equals to 0 तो x का जाए का 90 और x का जाए का minus 30 अब आप जानते हैं कि triangle की side होती वो minus में नहीं होती है तो इसलिए जो x की value कितनी होगी 90 है आपकी value right value है तो बस यहाँ पर x की value कितनी 90 तो यह 90 हो जाएगा यह 90 plus 60 मतलब यह आपका 150 meter हो जाएगा और यह आपका 90 plus 30 तो यह आपका 120 meter हो जाएगा तो यही के साथ आपकी जो side की value आ गई तो screenshot ले ले जी आप आ तो next question पर आते next question आपका 7 the difference of square of the two number is 180 मतलब दो number के square का difference 180 है the square of the smaller number is 8 times the larger number मतलब कि छोटे number का square हो 8 times of larger number है find the numbers तो यहाँ पर हम पहले suppose करेंगे number selecting let the numbers आपने x and y माल लिए क्या माल लिए x and y एक आपको smaller मानना पड़े गोर एक आपको larger मानना है तो आपको smaller x माल लिजी यह larger आपने y माल लिया तो according to question according to question में यह बोला है कि दोनों के square का difference कितना है 180 है तो दोनों का मैंने square कर दिए कितना 180 ठीक है अब again again according to question according to question में का बोला है कि the square of the smaller number is larger of 8 times तो अब यहां पर मैंने x square minus y square किया है तो x square बड़ा number और y square छोटा number है तभी तो 180 positive में आएगा तो यह बड़ा number है तो उसमें बोला है कि the square of smaller number is 8 times of larger number बलग कि जो बड़े number छोटे number का square है वो बड़े number का 8 times है तो इसकी equation second होगे तो मैं put कर दूँगा value put the value of second in first तो value put करूँगा तो क्या हो जाएगा x square y square की जागा रख दूँगा 8x equals to 180 तो x square minus 8x minus 180 equals to 0 अब भी multiply करने में आपका 180 आना चाहिए और radius अटरिक करने में आपका 8 आना चाहिए तो मेरे साब से 18 और 10 18 10 जा ओने 18 और 18 में से 10 जाए कितना बचेगा 8 बचेगा तो x square minus 18x plus 10x minus 180 0 तो minus plus तो बचेगा 8 पहले 200 common आखे 200 common यहां से x common लेगा तो बचेगा x minus 18 यहां से 10 common लेगा तो बचेगा x minus 18 equals to 0 तो x minus 18 और x plus 10 equals to 0 तो x-18 equals to 0 हो जाएगा और x plus 10 equals to 0 तो आपको पता ही है की हो जाएगा positive और यह हो जाएगा आपका negative 10 obviously बात है number negative है ही नहीं है तो क्या आएगा आपका answer किसमा आएगा positive आएगा तो x की value 18 है तो y की value आप यहां से निकाल लेंगे यहां से मैं put second में put कर देता हूँ 12 तो y की value कितनी आगई 12 और x की value कितनी आगई 18 ठीक है तो इसमें बिल्कुल सिंपल था quarter equation बना और solve करो स्क्रीन सोट लें लीजिए तो कोशन पर एट्थ कोशन बहुत आइंप कोशन है कई बार paper में आया भी है आट्रेन ट्रेवल 360 किलो मेटर एटा यूनिफॉर्म स्पीड बदला एक ट्रेन है जो 360 किलो मेटर डिस्टेंस ट्रेवल करती यूनिफॉर्म स्पीड मतलब एक चैंज जो चैंज नहीं होती एफ फैदा इस पीड है विन 5 किलो मेटर 5 किलो मेटर पर आर मोर अगर इस पीड को 5 किलो मेटर पर आर जबढ़ा दें तो इट वोड़ आज यह टेकन वन आर लेस तो वह क्या करती जरनी में जो पहले जो समय ले रहे हैं उससे एक घंटा कम लेती है तो आपको इसका स्पीड बताना क् आपको इस पीड ओप ट्रेंड तो अपन सपोस्ट कर लेंगे लेट दा इस पीड ओप ट्रेंड लेट दा इस पीड आप ट्रेंड यह एक स्पीड पर आप आप हम आते हैं अकॉर्डिंग टू कोश्चन तो भाई उसने क्या बोला है कि अगर आपकी ट्रेंड जो 36 किलोट पर आप स्पीड बढ़ा दूं तो एक घंटे कम लेगी तो यहां पर टाइम की बात रहे टाइम क्या होता है टाइम होता है को डिस्टेंस अपनी स्पीड डिस्टेंस कितनी है 360 और यह एक दोनों को आप बरावर लेखो और यहां पांच किलोमिटर में इनक्रीज कर दी अब यह 5 लेखा यह 4 लेखा दोनों को बरावर कैसे करूं या तो इसमें से 1 माइनस कर दूं या इसमें 1 प्लस कर दूं दोनों ही option है दोनों को बरावर करने के तो मैं इसमें से 1 माइनस कर रहा हूँ ठीक है अब solve करेंगो इस fraction बने के multiply और cross करेंगे तो x यह दर जाएगा तो जागा 360 minus x जागा 360 upon x plus 5 आप cross कर दीजिए तो क्या हो जागा 360 minus x और x plus 5 equals to 360 x multiply करा इसमें solve करेंगे 360 x इसका इसमें करेंगे कितना हो जागा जीरो 6530 के रिए 3 515 1800 फिर इसका करेंगे तो माइनस का x स्क्वेर माइनस का 5x equals to 360 x तो 360 से 360 क्या हो जाएगा cancel आप उधर लेके जाएगे plus minus cancel हो जाएगा तो आप यह दो को minus x स्क्वेर इसको जाना पड़ेगा तो जागा x स्क्वेर प्लस का 5x minus 1800 equals to 0 मेंसे आपकी यह क्वाड़ेटे की कोईशन बन गई है कि यह multiply करने मापका आना चाहिए 1800 और एडियस हंड्रे करने मापका आना चाहिए 5 तो कौन सा नम्मर होगा आपका तो मेरे हिसाब से जो नम्मर होना चाहिए तो आपका होगा यह करके देख लेते हैं अगर हम करें 45 और 40 तो 0, 4, 5, 20, carry 2, 4, 4, 16, 18, very good 45 और 40 हो रहा है जी हाँ 45 और 40 का multiply करेंगे तो 1800 आ रहा है और 45 में 40 जागा कितना बचेगा 5 तो जागा x square plus 45 x minus 40 x minus का 1800 equals to 0 पहले दो में से common आ रहा है x तो अंदर बचेगा x plus 45 यहाँ से minus 40 common लोगा तो अचेगा x plus 45 equals to 0 तो x plus 45 और x minus 40 equals to 0 तो x plus 45 equals to 0 और x minus 40 equals to 0 तो x कोच जागा minus का 45 और x कोच जागा plus का 40 तो अब यह सी बात है हम train की speed minus में तो हो नहीं सकती इसलिए possible नहीं है तो answer कहाँ जागा x कोच तो 40 बल्द जो train का speed है वो कितनी 40 km पर आर नोट कर लीजी चलिए तब आते हैं question number 9 पर question number 2 water tap can together fill a tank in 9 3 upon 8 मतलब दो water tap है जो एक tank को 9 are 3 upon 8 9 3 upon 8 आर में fulfill कर देते हैं आफ से कहाँ कि the tap of the larger diameter जो larger diameter जो बड़ा टेप है जो उसका जो बड़ा मुह है वो 10 घंटे कम लेता है smaller tap से अगर दोनों अलग-अलग फिल करते हैं जैसे अगर देख टेप टेंकर जो है उसका अगर बड़े से अकेले से भरेंगे और छोटे से अकेले से भरेंगे तो छोटा जितना टाइम लोग से 10 घंटे कम बड़ा ले रहा है तो आपको बताने कि find the time in which the each step can take fill the tank separately मतलब हमें दोनों का अलग-अलग separate time निकालना है तो हम let करेंगे let the smaller का मान रहा है let the smaller tap can fill the tank in R in XR मतलब मान लिया कि भहिया जो अपना smaller जो diameter का tap है वो आपका उस टेंग को XR में fill कर देता है तो जो इसको बेसी बात है तो larger tap कितने हम पार करेगा तो larger tap can fill the tank in उसना बोला था कि smaller से 10 घंटे कम ले रहा है तो X-10R हो जाए क्या हो जाए X-10R अब हम बोई according to question क्या करें according to question अगर इन दोनों को साथ में लिया जाए तो इतना time लगाते है तो भाईया इसमें आपो क्या करना पड़ेगा जैसे आप कभी work done करते हैं जैसे तो 8 upon 75 हो जाएगा यह क्या हो जाएगा 8 upon 75 यह solve करने का तरीका होता है बस आप यहां से solve करेंगो इस multiply cross multiply कर दीजी तो जाएगा x square minus 10x यह हो जाएगा x minus 10 plus x close to 8 upon 75 cross करेंगे x और x कितना हो जाएगा आपका 2x minus 10 यह हो जाएगा x square minus 10x 8 upon 75 अब cross multiply कर दीजीए cross करेंगे तो क्या होगा cross करेंगे तो क्या होगा 75 to 150x minus 750 और यह 8x square minus 80x उदर लेके चले जाएगे सभी को तो 8x square minus 80x minus 150x हो जाएगा और plus का 750 equals to 0 तो 8x square equals to कितना हो जाएगा यह minus का 230x plus 750 equals to 0 यह हमारी equation बनी है अब वोई multiply करने में हमें देखना पड़ेगा अगर हम इसको चीज पॉमन लेके कर सकते हैं तो डिवाइट कर दो बन ऐसी डारेट कर सकते हैं देखना multiply करने में कितना है हमारा 8 into 75 into 8 तो 085 40 के रहेए 4 और 8 by 64 हो रहा है कि नहीं 6000 हो रहा है कि 6000 हो रहा है मला 750 करें 6000 मुल्टिप्ला करने में 6000 और एडिया सब्सक्राइब करने में 200x माइनस का 30x प्लस 750 एक उस्टो 0 पहले दो में से क्या कॉमन आ रहा है 4x कॉमन आ रहा है दो को यहां 4 से डिवाइट हो जागा न इसलिए 8 से नहीं हो गाई 8 से हो जाएगा यहां से 8x कॉमन आ रहा है अंदर क्या बचेगा x माइनस बचाएगा 8 1 जा 8 2 जा 16 बचा 4 तो यह कितना हो जाएगा 8 5 जा 45 यहां से क्या कॉमन आ रहा है यहां से हम ले सकते हैं common 30 कॉमन आ रहा है क्या बचेगा x इसको डिवाइट करूँगा तो एक 0 से वही आपका 25 भी ब जीरो और 8x माइनस 30 कॉमन जीरो तो एक्स कॉमन जाएगा 25 और यह आपका 8x कॉमन जाएगा 30 अपॉन में 8 तो ऑबेसी बात है 30 अपॉन 8 तो पॉसिवाली नहीं है दो गंटे जब दोनों यह मिलकर 9 गंटे तकरीवन कुछ लगा रहे है तो यह इस से तो पॉसिवाली नही फिशane भरेंगे 25 इंट मिन्स यह थो आपने मिलकरना कर रहा फिल 25 आ तो बड़े वाला डामीटर वाला जो है वह 15 आर में फूलिफील कर देगा और और जो-सो पहागो अगत्रेगा कर लीजिए यसिज़ेंटि प्यस्ट और मैं इस इस तो को सुसंसी हुन से प्रहों दो्सक्राइबस टैन debate मोदें तुल रएट यह चैसले को इस तो सब्सक्राइन करना करना वह तुद कर लें नहीं आता ता थे से कमेंट कर देंगे तो मैं आलक से वीडियो बना दूँ उसके तो यहां पर आप देखेंगे आसदा सम आप दी एरिया प्टू स्क्वेर इस फोर सिक्स्टी एड मीटर इप डिप्रेंस ऑफ दियर पेरिमीटर इस 24 मीटर फाइंड दी साइड प्टू स्क्वेर तो मैं माले आप है साइड का दौनों के स्क्वेर के एरिया कितना दौनों का सम ऑपेरिया जाउप कितना 468 एक्वेशन बन अगई अगेन उनों के प्रिमीटर पैरिमीटर क्या होता था यह एक्ष और यह फोर बाए डॉनों का डिफरेंस कितना दिया हुआ है तो बस सिंबल सी वात है 2 equation आपका सागए, एक की value दूसरे में साथ substitute करना है तो मैं क्या करता हूँ, 4 से पहले पूरी equation पर डिबाइड कर दूँ तो क्या बचेगा, x minus y equals to बचेगा, आपका ये 24 तो 6 बचेगा तो x equals to कितना हो जाएगा, आपका ये 6 plus y बस यह x की value मैंने माल लेंगे, इसको equation second माल लेंगे और value को put कर देंगे, put the value of x in equation first तो यह मैं equation first value put करूँगा, तो क्या हो जाएगा 6 plus y का square plus y square equals to 468, ठीक है तो इसको खोलेंगे तो हो जाएगा, a square plus b square plus 2a भी, तो 6 to the 12y plus y square minus 468, इसको इधर ही ले आएगा तो y square, y square कितना हो जाएगा, 2y square plus 12y square और 468 में से 36 हैं, कितने बचेंगे आपके, minus 234, 32 बचेंगा पूरी equation को मैं चाहूँ, तो 2 से divide कर सकता हूँ, कर देता हूँ y square plus 6y minus 22 the 4, 21 the 2, 26 the 12, अब multiply करने में आपका आना चाहिए, 216 और 87 करने में आना चाहिए, आपका 6, तो कौन सा नम्मर है, आपका कौन सा नम्मर है, 18 और 12, 18 और 12, very good, तो यह हो जाएगा, 18y minus 12y minus 216 equals to 0, पहले 2 से common, आखरी 2 से common, तो y को में लें, तो y plus 18 बचेंगा, यहाँ पर 12 लेंगे, तो y plus 18 ही बचेंगा, तो y plus 18 equals to 0, और y minus 12 equals to 0, तो अब्यस ही बात है, y equals to minus 18, this is not possible, और y equals to 12, यह positive है, क्योंकि जो आपका square है, उसकी side बात है, minus में तो होगी नहीं, तो इसलिए y equals to 12 आगया, तो y की value अगर 12 है, तो x की value क्या होगी, x equals to 6 plus 12, x की value 18 हो जाएगी, एक square की जो value 18 है, और एक की आपकी जो side हो कितनी है, 12 मीटर है, तो इसी के साथ आपका यह जो chapter exercise plus chapter सब कुछ finish हो गया है, अगर आपको अभी भी कोई doubt है, तो आप comment कर सकते हैं, अगर आपना भी तक वीडियो को like नहीं किया, तो like कर दीजी, channel को subscribe नहीं किया, तो subscribe कर दीजी, और अपने दोस्तों के साथ share के लिए इस वीडियो को जादा से जादा, और जितने भी आपको कोई problem issue आते ह प्लीज comment करें, आपको जो comment मैं पढ़ूँगा, आपकी हरे comment पढ़ता हूँ, मैं comment पढ़ने के बाद, जो भी अगर मेरे को लगता है, कि ये general बहुत सारे लोग साथ problem हो, तो मैं फिर उस पर नया वीडियो बना दूगा, ऐसी वीडियो को अंतक बनेने के लिए आपका बहुत धन्यवाद।